घर जा रहे हैं।
अच्छा, दिल्ली में लॉकडाउन लग गया है 7 दिनों के लिए, तो मतलब पर परेशानी हो रही है अब?
बिजनेस। हाँ, बहुत खाने पीने की परेशानी हो रही है।
अच्छा, तो आप घर जा रहे हैं अपने?
हाँ। हाँ, घर जा रहे।
कोरोना के बढ़ते केसों को देखते हुए देश की राजधानी दिल्ली में एक सप्ताह का लॉकडाउन लगा दिया है, जिसके कारण दिल्ली में रह रहे प्रवासी मजदूरों ने अपनी घर की ओर पलायन करना शुरू कर दिया है। दिल्ली से सटे गाजियाबाद के कौशाम्बी बस डिपो पर अचानक से भीड़ उमड़ आई। प्रवासी मजदूर अपने गंतव्य तक जाने के लिए लगातार यहां पहुंच रहे हैं। इन सभी प्रवासी मजदूरों को डर है कि कहीं लॉकडाउन की सीमा आगे भी न बढ़ा दी जाए, जिसके कारण आनंद विहार और कौशाम्बी बस डिपो पर प्रवासी मजदूर बड़ी संख्या में पहुंच रहे हैं। प्रवासी मजदूरों ने बताया कि लॉकडाउन के कारण उनका कारोबार बंद हो गया है, जिस वजह से उन्होंने अपने घरों को जाने का निर्णय लिया है।
जा रहा हूँ घर पे, फैजाबाद जिला।
अच्छा, फैजाबाद जिला। कहाँ कहाँ से आ रहे हैं?
काजी हाउस चौक से आ रहा हूँ।
क्या काम करते थे आप?
ये ठेले वोले का, झल्ले का, ठेले का।
अब ये लॉकडाउन लग गया है
हाँ, लॉकडाउन लग गया है।
तो मतलब परेशानी अब होगी।
हाँ, परेशानी होगी, लेटने बैठने का जगह नहीं मिलेगा, रोडों पे सोते हैं हम सब।
अच्छा, तो यही वजह है जाने की।
हाँ, यही वजह है मैं जाने की।
अब वापसी कब आएंगे सर?
वापसी कोई पता नहीं, जब खुलेगा चालू होगा जब आएंगे।
हम हाउस काजी पे ठेला चलाते थे, जल्दी ढोल।
अब लॉकडाउन लग गया दिल्ली में, पता होगी।
हाँ, लॉकडाउन लग गया तो जा रहे हैं।
तो अब कहाँ अपने घर जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं?
घर जा रहे हैं।
अच्छा, वापसी कब आएगी होगी?
अब देख, अब कोनो पता नहीं भाई, जब खुले जाएगा एकदम तब आएंगे।
अच्छा, क्या काम करते हो, कितनी परेशानी हो रही होगी?
अरे परेशानी तो बहुत हो रही, परेशानी का पता, जब काम ही धंधा नहीं है तो परेशानी तो हो ही रही भाई।
दरअसल राजधानी दिल्ली में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे थे। दिल्ली में हर रोज 25,000 के करीब केस आ रहे हैं और दिल्ली में beds की भी भारी कमी देखने को मिल रही है, जिसके कारण दिल्ली में स्वास्थ्य व्यवस्था भी पूरी तरह से चरमरा गई है। इसी के कारण दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने एक सप्ताह के लॉकडाउन का ऐलान किया है। इस दौरान जरूरी क्षेत्र से जुड़े लोगों को I card दिखाने पर ही बाहर सफर करने दिया जाएगा। एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने वाले सार्वजनिक परिवहन जारी रहेंगे। किसी भी सार्वजनिक, राजनीतिक, धार्मिक कार्यक्रम के आयोजन पर पाबंदी रहेगी। गाजियाबाद से संजय मित्तल की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।